पहला ऑब्जेक्टिव आपको तैयार करके जाना है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। स्वस्थ नेत्र की दृष्टि परास होता है, तो यहाँ पर स्वस्थ नेत्र की दृष्टि परास कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर से अनंत तक। याद रखिएगा, इसका सही आंसर क्या होगा? 25 सेंटीमीटर से अनंत तक। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाएगी कि स्वस्थ नेत्र का दृष्टि परास क्या होता है, तो आप इसका नोट करके लिखोगे। अगर वाक्य में पूछा जाए या सही विकल्प या किसी भी प्रकार के ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो इसका आंसर हो जाएगा 25 सेंटीमीटर से अनंत तक, ठीक है। दूसरा है क्या? दूरदृष्टि दोष का कारण। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो दूरदृष्टि उसका दोष का क्या कारण, तो इसका सही आंसर हो जाएगा नेत्र लेंस की फोकस दूरी बढ़ जाना, ठीक। उसके बाद यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन आपको पूछा गया, तो तीसरा क्वेश्चन क्या पूछा था आपको? यहाँ पर पूछा था आइरिस के माध्यम में एक छोटा सा छेद होता है जो कि खालिस्तान कहलाता है। आपको यह क्वेश्चन कुछ इस प्रकार पूछा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुतली। आइरिस के मध्य एक छोटा सा छेद होता है जो कि पुतली कहलाता है, ठीक है। चौथा है प्रकाश का रंग पहचाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो प्रकाश का रंग पहचाना जाता है तरंग दैर्घ्य से, तरंग दैर्घ्य से ही प्रकाश का रंग पहचाना जाता है। और ये जो पांचवा ऑब्जेक्टिव है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पर सभी ऑब्जेक्टिव बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये जो पांचवा है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है? स्वस्थ नेत्र के लिए निकटतम या निकट बिंदु या निकटतम दूरी क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 25 सेंटीमीटर और अधिकतम क्या है? अनंत तक, ठीक है। तो स्वस्थ नेत्र की निकटतम दूरी क्या हो जाएगी? 25 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर प्रकाश का रंग जो तो मैंने बता दिया, ठीक है। फिर यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, प्रकाश का कणिका सिद्धांत किसने दिया, ठीक है। इसका सही आंसर क्या होगा? न्यूटन ने। किसने दिया था प्रकाश का कणिका सिद्धांत? किसने दिया था? न्यूटन ने, ठीक है। सातवां क्या है? शुद्ध वर्णक्रम में सीमांत रंग होते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा शुद्ध वर्णक्रम में सीमांत रंग होते हैं बैंगनी और लाल। कौन कौन से कलर होते हैं? एक बैंगनी होता है, एक कौन सा होता है? लाल, ठीक है। नोट रखिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है आठवां क्या है? धूप चश्मे की क्षमता होती है। तो यहाँ पर आपको पूछा जा सकता है कि धूप चश्मे की क्षमता कितनी होती है, तो इसका सही आंसर होगा शून्य। कितनी होती है? शून्य। कितनी होती है? शून्य, ठीक है। उसके बाद नौवां है अपवर्तन के द्वितीय नियम के खोजकर्ता कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा स्नेल। अपवर्तन के द्वितीय नियम के खोजकर्ता कौन है? स्नेल है। या वैज्ञानिक का नाम बताए तो फिर वो भी स्नेल है, ठीक है। फिर यहाँ मानव नेत्र में कौन सा लेंस लगा होता है, तो मानव नेत्र में अभिसारी लेंस होता है। यही पूछा जाए कि मानव नेत्र में लेंस होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अभिसारी। मानव नेत्र में खालिस्तान लेंस होता है, तो मानव नेत्र में अभिसारी लेंस होता है, ठीक है। फिर ग्यारहवां अवतल लेंस को खालिस्तान लेंस भी कहते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपसारी। अवतल लेंस को अपसारी लेंस भी कहते हैं, ठीक है। तो इन ऑब्जेक्टिव को यहाँ पर अगर एक बार अगर आप ध्यान से वीडियो देखोगे तो सभी ऑब्जेक्टिव आप आराम से याद कर लोगे। अगर एक बार में नहीं याद होता तो एक बार फिर से एक बार दोबारा देख लीजिएगा। टाइम है हमारे पास, अभी ये वीडियो आ रही है लगभग 9 मार्च को या आठ, सॉरी आज 9 मार्च है तो 9 मार्च को ये वीडियो आ चुकी है, आपके पास 18 मार्च तक है। तो बहुत अच्छी तैयारी मैं करवाऊंगा, आपका भाई आपके साथ है। और बस हम आपको जो वीडियो बता रहे हैं, आपको जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ उनकी तैयारी करते रहिए। और हाँ, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, जिससे वीडियो की जो नोटिफिकेशन वो आपके पास आ जाए, ठीक है।
उसके बाद आपका जो चैप्टर टू स्टार्ट होता है, मतलब आपका जो चुंबकत्व मैग्नेटिक, तो यहाँ पर चुंबकत्व में से भी आपको कुछ क्वेश्चन पढ़ के जाना है। इसमें भी आपको एक ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, तो आपको पूछा जाएगा कि चुंबकीय आघूर्ण का सूत्र होता है। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये पूछा जाता है अधिकतर कि चुंबकीय आघूर्ण का सूत्र क्या होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा टू एम एल, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा लोहा निकिल कोबाल्ट खालिस्तान पदार्थ है, तो इसका सही आंसर हो जाए याद रखना लोहा निकिल और कोबाल्ट एक लोह चुंबकीय पदार्थ है। कौन से, किस प्रकृति के, लोह चुंबकीय पदार्थ है, ठीक है। उसके बाद आपको पूछा जाएगा अनुचुंबकीय पदार्थ, तो अनुचुंबकीय तो में सोडियम, मैंगनीज, पोटी, प्लेटिनियम, ऑक्सीजन और एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, ठीक है। तो याद रखिएगा ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है कि सोडियम, सोडियम कैसा पदार्थ है, तो अनुचुंबकीय पदार्थ। अगर आपको पूछा जाएगा मैंगनीज कैसा पदार्थ है तो ये हो जाएगा अनुचुंबकीय पदार्थ। प्लेटिनियम कैसा पदार्थ है तो अनुचुंबकीय पदार्थ। ऑक्सीजन कैसा पदार्थ है तो अनुचुंबकीय पदार्थ। एल्यूमिनियम कैसा पदार्थ है तो अनुचुंबकीय पदार्थ। किसी इन चारों में से किसी एक को भी पूछा जाए, सभी भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो नोट कर लो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर पूछा जाता है कि बल का मात्रक क्या होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार पढ़ लेना चाहिए। बल का मात्रक क्या होता है, तो बल का मात्रक होता है न्यूटन, जो कि एसआई में होता है, ठीक है। एसआई पद्धति में न्यूटन और सीजीएस पद्धति में डायन, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको एसआई पद्धति में अगर बल का एसआई पद्धति में मात्रक पूछा है तो न्यूटन, और अगर आपको सीजीएस पद्धति में पूछ लिया जाए तो डायन, ठीक है। तो आप इसे नोट कर लो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको यहाँ पर जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं, पहले मैंने आपको अनुचुंबकीय बताया, अब यहाँ पर प्रतिचुंबकीय देखिए। तो यहाँ पर जो सोना एयू, सिल्वर मतलब चांदी, तांबा, पारा और हाइड्रोजन कैसे पदार्थ है, प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। अगर आपको पूछ लिया जाए सोना खालिस्तान पदार्थ है तो सोना प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। सिल्वर या चांदी कैसा पदार्थ है, प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। तांबा कैसा पदार्थ है, प्रतिचुंबकीय। पारा प्रतिचुंबकीय पदार्थ, पारे में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पारा भी पूछ लिया जाता है कभी कभी और सोना भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ताप पर लोह चुंबकीय पदार्थ अनुचुंबकीय पदार्थ बन जाता है, मतलब किस ताप पर लोह चुंबकीय पदार्थ अनुचुंबकीय पदार्थ होता है, क्यूरी ताप। ऐसा क्यूरी ताप वह ताप है जिस पर लोह चुंबकीय पदार्थ अनुचुंबकीय पदार्थ बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां, चुंबक में प्रत्येक क्षण कितने चुंबकीय ध्रुव होते हैं, तो यहाँ पर चुंबक में प्रत्येक क्षण कितने ध्रुव होते हैं, दो, एन और एस, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाता है कि चुंबकीय क्षेत्र में उदासीन बिंदु पर परिणामी चुंबकीय बल का मान खालिस्तान होता है। याद रखिएगा, चुंबकीय क्षेत्र में उदासीन बिंदु पर परिणामी चुंबकीय बल का मान शून्य होता है। कितना होता है? शून्य। और नौवां, चुंबकीय बल रेखा एक दूसरे को नहीं काटती है। ये पूछा जाता है चुंबकीय बल रेखा एक दूसरे को खालिस्तान का है तो यहाँ पर नहीं काटती है, ठीक है, या चुंबकीय बल रेखा एक दूसरे को खालिस्तान काटती है तो नहीं काटती है, ठीक है, तो याद रखिएगा। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, तो ये यहाँ पर वेबर पर मीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वेबर पर मीटर। यहाँ पर आप मैंने स्वयं ने आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाले। यहाँ पर आपका भाई बहुत ही मेहनत कर रहा है आपको पास कराने के लिए, आप सभी को मेरे को टॉप कराना है। आप सभी रिजल्ट आने के बाद कमेंट कीजिएगा कि सर हमने आपके चैनल के माध्यम से तैयारी की और हमने टॉप किया। आप कमेंट करोगे, आप टॉप करोगे, ठीक है। यहाँ पर ग्यारहवा है, क्या है? चुंबक के दोनों ध्रुव के बीच की दूरी क्या कही जाती है? प्रभावीकारी लंबाई। या यूं पूछ लिया जाएगा कि एक वाक्य में कि प्रभावीकारी लंबाई क्या, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चुंबक के दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी प्रभावीकारी लंबाई कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाता है, नर्म लोहे से बना चुंबक खालिस्तान होता है। तो नर्म लोहे से बना चुंबक खालिस्तान चुंबक होता है तो अस्थायी चुंबक। कैसा चुंबक? अस्थायी। किस, कौन से लोहे से? नर्म लोहे से। या यूँ पूछ लिया जाए कि अस्थायी चुंबक किस लोहे से बना होता है, तो नर्म लोहे से, ठीक है, याद रखिएगा। किस प्रकार भी ऑब्जेक्टिव घुमा के पूछा जा सकता है, तो आपको तो ऐसी तैयारी करना है कि आपको रात को दो बजे उठकर भी पूछा जाए तो आपको सही आंसर आपको आना चाहिए, ठीक है। तेरहवा क्या है, चुंबक के मध्य खाली, चुंबक के मध्य में चुंबकत्व का मान खालिस्तान होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा शून्य। चुंबक के मध्य में चुंबकत्व का मान कैसा होता है? शून्य होता है, ठीक है। मध्य में चुंबकत्व का मान कैसा होता है? शून्य, ठीक है। अब चैप्टर थ्री आपका जो उष्मा हीट, तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि पानी की विशिष्ट उष्मा होती है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पूछा ही जाता है कि पानी की विशिष्ट उष्मा होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक। पानी की विशिष्ट उष्मा होती है एक, इसीलिए मैंने इसको पहले नंबर पर भी रखा है। तो पानी की विशिष्ट उष्मा होती है एक, ठीक है। दूसरा, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप कितना होता है? बत्तीस डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? याद रखना, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप बत्तीस डिग्री सेल्सियस। तीसरा है, सूर्य से उष्मा संचरण खालिस्तान द्वारा होती है, तो विकिरण द्वारा होती है, विकिरण द्वारा होता है। किस होता है? विकिरण द्वारा, सूर्य से उष्मा संचरण, ठीक है। और चौथा ऑब्जेक्टिव है विशिष्ट उष्मा का एसआई मात्रक। विशिष्ट उष्मा का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल पर किलोग्राम डिग्री सेल्सियस। क्या होता है? जूल पर किलोग्राम डिग्री सेल्सियस, तो याद रखिएगा। पांचवा है, कैलोरी मापी खालिस्तान के बनाए जाते हैं, तो किसके बनाए जाते हैं? तांबे के। कैलोरी मापी किसके बनाए जाते हैं? तांबे के, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि विशिष्ट उष्मा का, तो फिर बता दिया। बर्फ का गुप्त उष्मा का मान, बर्फ की गुप्त उष्मा का मान कितना होता है? अस्सी कैलोरी पर ग्राम, ठीक है, याद रखिएगा। बर्फ की गुप्त उष्मा का मान अस्सी कैलोरी पर ग्राम। और उसी प्रकार भाप की गुप्त उष्मा कितनी होती है? पाँच सौ छत्तीस कैलोरी पर ग्राम, ठीक है, तो याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा किसकी विशिष्ट उष्मा सबसे अधिक होती है, तो यहाँ पर सबसे अधिक विशिष्ट उष्मा होती है पानी की। और आप सभी को मैंने पहले ही नंबर पर बताया कि पानी की विशिष्ट उष्मा होती है एक, तो यहाँ पर याद रखिएगा किसकी विशिष्ट उष्मा सबसे अधिक होती है? पानी की। और पानी की विशिष्ट उष्मा कितनी होती है? एक, ठीक है। नौवां, सुराही का पानी शीघ्र ठंडा हो जाता है। ये आपको खालिस्तान पूछा जाता है कि खालिस्तान का पानी शीघ्र ठंडा हो जाता है या किस पानी का मतलब कौन सा पानी शीघ्र ठंडा हो जाता है? सुराही का, ठीक है। तो दसवां है, न्यूटन का शीतलन नियम पौधों के लिए भी लागू होता है। तो न्यूटन का शीतलन नियम खालिस्तान के लिए भी लागू होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पौधों के लिए। या यू क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि आपको यहाँ पर दो क्वेश्चन फंसे हुए, कौन कौन से, अगर आपको पूछ लिया जाए कि शीतलन का नियम किसने दिया था, तो यहाँ पर बताइए किसने दिया था। यहाँ क्या बोल रहा है? न्यूटन का शीतलन नियम। तो शीतलन नियम किसने दिया होगा? न्यूटन भाई ने। किसने दिया था? न्यूटन ने। तो न्यूटन का शीतलन नियम पौधों के लिए भी लागू होता है, तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार यहाँ पर ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक कैलोरी बराबर खालिस्तान जूल, तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक कैलोरी बराबर फोर पॉइंट टू जूल होता है। कितना होता है? फोर पॉइंट टू, चार दशमलव दो जूल, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर बारहवां आपको ऑब्जेक्टिव तैयार करना है। डॉक्टरी थर्मामीटर खालिस्तान का पैमाना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ़ारेनहाइट, ठीक है। तेरहवां थर्मामीटर में किस धातु का प्रयोग होता है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थर्मामीटर में किस धातु का प्रयोग होता है, तो पारा।
थर्मामीटर में पारा धातु का प्रयोग किया जाता है। पारा एक धातु है, याद रखने का। अगर आपको पूछ लिया जाए कि पारा एक धातु या अधातु, या यू और सत्य सत्य में दे कि पारा धातु है तो सत्य, और पारा अधातु है तो असत्य, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है उष्मा का एसआई मात्रक, तो उष्मा का एसआई मात्रक क्या हो जाएगा? जूल, याद रखिएगा, ठीक है। पंद्रहवा है जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ का कैसा होता है? गलनांक या क्वथनांक? तो गलनांक, जीरो डिग्री सेल्सियस बर्फ का गलनांक होता है, ठीक है। और अगर आपने इससे पहले आपको अगर इससे पहले आपने krishi vigyan class 12th का जो pcmb का जो कृषि विज्ञान का ब्लूप्रिंट मैंने इससे पहले वीडियो में दिया था, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के बाद जाकर देख लीजिएगा। ब्लूप्रिंट को समझना बहुत ही जरूरी है क्योंकि ब्लूप्रिंट के माध्यम से ही आपका पेपर तैयार होता है। तो अगर आप ब्लूप्रिंट समझ जाओगे तो आप अपने पेपर की तैयारी बहुत आसानी से करोगे। यहाँ पर मैं आपकी मदद कर रहा हूँ, साथ ही आपको सेल्फ स्टडी भी करनी है। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको उष्मा का मापन खालिस्तान है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उष्मा का मापन कैलोरी माप द्वारा किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अधिकतर पूछ जाता है, तापांतर के कारण स्थानिक ऊर्जा खालिस्तान कहलाती है या तापांतर के कारण स्थानिक ऊर्जा कहलाती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उष्मा। क्या हो जाएगा? उष्मा, ठीक है।
आपको पेपर के लिए पढ़कर जाना है, ठीक है। तो अगर आप इसका PDF डाउनलोड करना चाहते हो तो आप Telegram Channel पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। Telegram Channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों इसका जो PDF मैंने Telegram Channel पर दे दिया है, तो जाइए वो Telegram Channel को PDF Telegram Channel पर जाकर Telegram Channel को ज्वाइन कर लो, इसका जो PDF वो डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा कोई doubt या question हो तो हम Instagram पर आकर डीएम कर सकते हो, Instagram की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और यहाँ पर अगर अभी तक आपने इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर नहीं किया तो शेयर करिए, जिससे आपका दोस्त भी इस वीडियो को देख सके और त्रैमासिक परीक्षा की तैयारी कर सके, ठीक है। तो बाकी अभी के लिए इतना ही, मिलते वीडियो में, जय हिंद।